आज यूपी कैबिनेट की एहम बैठक होगी शाम को लोगभवन में ये बैठक बुलाई गई है योगी कैबिनेट कई एहम प्रस्तावों पर मोहर लगा सकती है तो योगी कैबिनेट की आज एहम बैठक बुलाई गई है कई प्रस्तावों पर आज मोहर लग सकती है ये बैठक लोगभवन में बुलाई गई है बैठक में कई एहम प्रस्ताव जो है उन पे मोहर लग सकती है और बैठक में आप देख सकते हैं किस प्रकार से लोग आना भी शुरू हो चुके हैं जो भी नेता है यूपी कैमिनेट यूपी यहाँ पे लोगभवन में पहुशना शुरू हो चुके हैं तो शाम को लोगभवन में यह बैठक बुलाई गई है शाम को यह बैठक होगी जिसमें खुद CM मौजूद रहेंगे और उनके सामने जो भी प्रस्ताव रखे जाएंगे उस पे चर्चा होगी प्रस्तावों पर और इनमें कई एहम प्रस्तावों पर कहा जा रहा है कि मोहर लग सकती है और अभी देखने वाली बास होगी शाम को बात सामने आएगी कि कौन-कौन से प्रस्ताव है जिन पर मोहर लगी है तो आपको बता देगी शाम को लोगभवन में यूपी की बैठक बुलाई गई है शाम को बैठक होगी कई एहम प्रस्ता जिन पर मोहर लग सकती है। लोग भवन में जिसमें की फेस्टू का जो मेट्रो का काम है उस पर भी चाहने की उमीद है। जो भी विभाग के लोग हो सकते हैं उन्हों कुछ निर्देश जारी कर सकते हैं। जिसमें की में एक्सिटेंटल जिसमें किसान नहीं रहते हैं खत्म हो जाते हैं। उससे जो मुआज़े हैं, मुआज़े की जो रासी है, इंस्योर्ड, उसके बुक्तान को लेकर खाफी सिकायते आ रही हैं। कई भाइस्पा विधायकों ने भी सिकायते की हैं। तो उस पर योगी हो सकता है कोई बड़ा डिसीजन ने में की। तो आदित कहिने कहीं देखने को लगता है कि पूरी बैठक में जो में मुद्धा रहेगा, जो में सेंटर ऑफ एक्ट्रक्शन रहेगा वो किसानों का मुद्धा ही रहेगा। जी हाँ, किसानों का मुद्धा रहेगा हैं। तो जैसे कि आपने कहा था कि मैट्रो फेस्टू के लिए को लेकर भी चर्चा होगी, तो मैट्रो फेस्टू का विस्तार कहा कहा तक कैसे कैसे लोगों को इससे लाब मिलेगा। आदित बहुत बहुत शुकरी आपका हमार साथ इस खबर पर जुणने के लिए।